अब्रवाद करने वाले बहुत भी भेथरी इसकी लाइटनिंग जेल के बारे में तो दोस्तों इसे मैनिफेक्चर करता है माइक्रोलेब इल्टी दोस्ते इसमें कंटेंड के बारे में बात करते हैं इसमें कंटेंड ओक्टिन अग्जेग 7.5% और Glycolic Acid 3% और इसमें कोजिक Acid Dipalmitted 2.5% है और Graveseed Oil इसमें 2% है और Arbitune 1.5% है और Vitamin E Estrit 1% है और दोस्तों Magvary Estrit 1% और Allantoin 0.4% यह जो किसे के इंग्रिडेंट यह में इन में जो इसके इंग्रिडेंट है कोजी वीड प्लस के जो कोजी वीड प्लस के दोक्टर कफ रिसकाइब करता है इसका duration क्या हो सकता है इसके side benefits क्या हो सकते है और इसकी price क्या हो सकती है तो complete जानकारे के लिए वीडियो के अंग तक बने रहें और दोस्तों मेडिसीन की जानकर यह आप हिंदी में रखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबारा ना भूले ताकि जो नेक्स वीडियो उसका नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलता रहे की मिलता हैक दुटिन अम्हारे है यह अद्री स्कैंडी उसाहिट करते हां न Hail gray जो सब्सक्राइब भी डेंज दोस्तों किन आपकेशिंट यह कहां गया अ काम करता है इसकी सब्सक्राइब व्हolé जो ऑसकी के टेक्सरको फरेंड करता जै उसके में काम है हमारे सकीन को में गया इंजानुंग की तेरी सफिंटी के उसके मेंकी करेंगा और जो इसमें RBT ने दोस्तों इसका मेइन वर्क है कि हमारे स्कीन को वाइटनिंग देना और साथ में प्रिवेंट करता है और यह सेफ है वाइटनिंग प्रॉपर्टीज के लिए और दोस्तों जो मैइक बेरी स्ट्राइक ते इसका मेइन वर्क है यह एंटी इंफ्लामेटरी है इसकी प्रॉपर्टी और साथ में यह जो हमारे छोटे बुटे घाव होते है जबी हम इसे यूज करते है तो उसे से प्रिवेंट करता है इसकीन को हीलिंग में मदद करता है तो इस तरह से इसमें यह जो मॉलिकुल से काम करते है इसमें जो अलंट्वाइन यह क्या करता है यह मोस्तराइजिंग का काम करता है और इसमें जो ग्लाइकोलिक असीड इसका मेइन वर्क है दोस्तों कि यह skin की जो पहली परत रहती है उसे remove करने का काम करता है जो dead cells रहते हैं उसे remove करने का काम करता है और जो pimples रहते हैं उसके जो mark हो जाते हैं जो pimples चीक होने के पास जो mark काले-कले धव्य होते हैं उसे भी कम करने में मदद करता है तो इस तरह से molecules के अंदर काम करते हैं दोस्त तो इससे लेने से पहले एक बार डौक्टर की सला जडरो लें अगर आप खुछ से लेते हैं तो हो सकता है इसके side effect देखने हो किम ले तो दोस्तों किस्कीन पिलिंग पुणने होना ईफकी की परत तीनिक होना और साथ में बार नि constitu चोड्र होना और करता है बहुत ही ज़वते गोर्यापन दिलाता और साथ में दोस्तों यह करता है कि जो हमारी जूया रहतीए उसे भी-star खतम करता हाथ और जो जो डाउक्श दथी होने के पार जो चोटी-चोटी महां पे डार्क जो निश्यान पढ़ जाता हु wyd उसे भी कम करने में मदद करता है तो जब भी आप बाहर निकले तो आप छत्री का जरूर इस्तेमाल करें या हाई जो जिसका SPF जाते हो 50 प्लस हो या उससे कम हो जेल बेस तो उससे आप यूज करें संस्क्रीन को अगर आप डारेक्ली जाते हैं संस में तो हो सकता है इसमें आपकी स्कीन बर्न होने के चांसे से कि गलाइकलोगी का इसमें है तो पीलिंग का एक्षिन के हो सकते हैं तो दोस्तों आप प्रिवेंट करने के लिए आप इसना आप कीजिए कि जब भी आप बाहर जाते हैं या च्छतरी का और वाइटनिंग के ऊपर तो जो राइट हैं जो प्लेइलिस्ट उस अप्लेए करके देख सकते हैं तो दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब दक के लिए अपना ख्याला के अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें और भी अप मेडिसीन के बारे में प् सबस्क्राइब करें